Namaskar Doston. दोस्तों आज के इस खास वीडियो में हम बात करेंगे घुटनों के दर्द की। यह आज के समय में एक आम सी समस्या है। पहले ये प्रॉब्लम 50 से 60 साल के बाद होती थी, लेकिन आजकल की बैड लाइफस्टाइल, गलत खान पान की वजह से ये प्रॉब्लम छोटी उम्र में भी देखी जा रही है। आप में से भी कई ऐसे होंगे जो इस तरह की प्रॉब्लम से गुजर रहे होंगे। तो आज का ये वीडियो उनके लिए बहुत ही खास है, तो वीडियो को ध्यान से देखिए और अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए जानते हैं सबसे पहले घुटनों में दर्द के वजहों के बारे में। घुटनों में दर्द का एक बड़ा वजह है घुटनों में लुब्रिकेंट का खत्म होना, यानी कि जॉइंट्स में जो ग्रीस होती है, जो हमारी हड्डियों के बीच में रहती है, यह कम होने लगती है, तो हड्डियां आपस में टकराने लगती हैं, जिसकी वजह से उठते बैठते समय घुटनों में दर्द होने लगता है। इसके अलावा शरीर में कैल्शियम की कमी और विटामिन डी की कमी से भी घुटनों में, हड्डियों में, जोड़ों में दर्द की समस्या देखी जाती है। Ayurveda के हिसाब से शरीर में वात बढ़ जाने की वजह से, वात यानी कि वायु बढ़ जाने की वजह से घुटनों में दर्द की शिकायत होती है। तो दोस्तों इसके लिए आप अपने डेली लाइफ में कैल्शियम की मात्रा बढ़ा दें। Low fat milk, dairy products, बादाम, सोया और हरी पत्तेदार सब्जियों को डाइट में शामिल कीजिए। इसके अलावा अगर आपकी उम्र 40 या फिर 40 से ज़्यादा है तो कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए आप चूना का सेवन जरूर करें। चूना यही जो पान की दुकान में मिलता है, इसे खाने वाला चूना कहते हैं। एक गेहूं के दाने के बराबर लगभग एक ग्राम की मात्रा में रोजाना चूना खाइए। चूना खाने का तरीका मैं बताता हूँ। आप इसे हल्के गर्म पानी में घोलकर पी सकते हो, आप दाल में डालकर खा सकते हो, या फिर सबसे बढ़िया तरीका है इसे लेने का जूस के साथ लेना। सुबह खाली पेट एक गिलास अनार के जूस के साथ या फिर गन्ने के जूस के साथ एक ग्राम के आसपास चूना मिलाना है, इसे घोलना है और पी जाना है। और लगातार 60 दिनों तक लेने से कैल्शियम की कमी भी दूर हो जाती है। साथ ही अगर आपको गठिया, Arthritis की प्रॉब्लम है तो जरूर चूना का सेवन करें। चूना दोस्तों कैल्शियम की कमी को पूरा करने के साथ ही शरीर में वात को संतुलित करता है और इसी वात के बिगड़ने की वजह से, वात बढ़ने की वजह से जोड़ों में, घुटनों में दर्द की प्रॉब्लम होती है। इसके साथ ही सूर्य का प्रकाश लीजिए। सूर्य का प्रकाश विटामिन डी का अच्छा सोर्स होता है। तो सुबह के वक्त की सूर्य की किरणें जब शरीर पर पड़ती है तो शरीर मजबूत होता है। शरीर में विटामिन डी की कमी ना हो, इसके लिए कुछ समय सुबह की धूप में बिताएं। इसके साथ ही इसके साथ ही अगर आपका वजन ज़्यादा हो तो उसे कंट्रोल करें और डेली एक्सरसाइज करें। बालू वाली सतह पर यानी रेत के ऊपर या फिर मुलायम सतह पर जॉगिंग या रनिंग करें। अगर घुटनों में तकलीफ है तो पालथी मारकर बैठने, छलांग लगाने और ट्रेडमिल पर दौड़ने से परहेज करें, यानी कि अवॉइड करें।
अब मैं आपको कुछ ऐसे घरेलू उपायों के बारे में बताने जा रहा हूं जिसका इस्तेमाल करके आप अपने घुटनों के दर्द, जोड़ों में दर्द, कमर दर्द या फिर हड्डियों से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, इसमें आपको आराम देगा। तो दोस्तों, इस उपाय में आपको लेनी है 4 से 5 काली मिर्च, एक मुट्ठी मुनक्का। अगर आपको मुनक्का ना मिले तो किशमिश ले लीजिएगा। इसके साथ ही आपको लेने हैं 2 से 3 अखरोट। इन तीनों को हमाम दस्ते में कूट लेना है और एक गिलास दूध में डालकर दूध को बॉयल कर लेना है और रात को सोने से पहले इन चीज़ों को चबा चबा कर खा लेना है और ऊपर से जो दूध है इसे भी पी लेना है। आप चाहें तो दूध में चुटकी भर हल्दी भी ऐड कर सकते हैं। ऐसा आपको लगातार एक महीने तक करना है। अगर आप रात को ना ले सको तो आप शाम को 4 से 5 बजे के आसपास भी इसे ले सकते हो। दोस्तों, ये उपाय आपके घुटनों के ग्रेस को बढ़ाने के लिए बहुत ही फायदेमंद है। अखरोट के अंदर प्रोटीन, विटामिन ई, कैल्शियम और ओमेगा 3 फैटी एसिड्स होता है जो हमारे घुटनों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। इसके अलावा इसमें जो ओमेगा 3 फैटी एसिड्स पाया जाता है वो शरीर में आई स्वेलिंग को भी दूर करता है और हड्डियों को मजबूत बनाए रखता है। चलिए अब जानते हैं अगले उपाय के बारे में। इस उपाय में दोस्तों आपको लेना है खजूर वाला दूध। जी हाँ, खजूर बहुत ही पावरफुल चीज़ है दोस्तों। इसका सेवन इस सर्दी के मौसम में जरूर कीजिए। इसका सबसे पहला फायदा ये होगा कि ये खजूर आपके शरीर को गर्म रखेगी और दूसरा फायदा ये होगा कि आपके शरीर में एनर्जी देगी। घुटनों में दर्द, जोड़ों में दर्द, जो मांसपेशियां वीक हो गई हैं, बोन वीक हो गए हैं, उसे मजबूत करने में यह खजूर हेल्प करता है। इसके लिए क्या करना है, आपको 3 से 4 खजूर लेने हैं और एक गिलास दूध में डालकर इसे रात भर के लिए भिगोकर छोड़ देना है। अगर खजूर ना मिलता हो तो आप छुहारा भी इस्तेमाल में ला सकते हैं। रात भर भिगोकर छोड़ दीजिए और, और सुबह इसे खजूर के साथ बॉयल कर लीजिए और, और सुबह के नाश्ते में इसे ले लीजिए। खजूर को चबा चबा कर खा लेने हैं और जो दूध बचा है उसे भी पी लेना है। दोस्तों, ऐसा करने से घुटनों के मांसपेशियां मजबूत होती है और घुटनों के दर्द में भी बहुत फायदा मिलता है। शरीर में कैल्शियम की कमी भी पूरी होती है। अगर दूध आपको नहीं डाइजेस्ट होता हो तो आप दूध की जगह पानी का इस्तेमाल कीजिए। दोस्तों, इस तरह से आप लगातार 45 दिनों तक लीजिए। आप चाहें तो पूरे ठंड के मौसम में इसे फॉलो कर सकते हो। ये बहुत ही ज़बरदस्त और पावरफुल इफेक्टिव उपाय है। आप इसका इस्तेमाल करके जरूर देखना। इसके अलावा मेथी का सेवन कीजिए। शायद आप मेथी खाते भी होंगे। मेथी बहुत ही पावरफुल चीज़ है दोस्तों। इसका सेवन लगातार कीजिए। इसका किसी भी प्रकार का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है, बल्कि इसे खाने से आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। मेथी सेवन करने का तरीका शायद आपको पता होगा। रात को भिगोकर सुबह खाली पेट इसे लेना है। अगर आप घर पर मेथी के लड्डू बना सकते हो तो ये बहुत ही अच्छा होगा। घर पर आप इस तरह का मेथी के लड्डू बना लीजिए और रोजाना 2 से 3 लड्डू खाइए, जिससे शरीर में गर्माहट बनी रहेगी, वात भी संतुलित होगा और घुटनों को, जोड़ों को मजबूती भी मिलेगी, दर्द से भी आपको राहत मिलेगा।
मेथी के लड्डू की रेसिपी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप वहां पर जाकर देख सकते हो। इसके साथ ही रोजाना सोने से पहले तलुओं की मालिश करके सोइए। घुटनों में दर्द होता हो, कमर में दर्द होता हो तो घुटनों और कमर की मालिश करके जरूर सोइए दोस्तों। मालिश का तेल आप घर पे बना सकते हो। इस तेल को बनाने के लिए आपको 50 ग्राम लहसुन चाहिए होगा, 25 ग्राम अजवाइन चाहिए होगा और 10 ग्राम लौंग चाहिए होगा। साथ ही चाहिए होगा 200 ग्राम सरसों का तेल। सरसों के तेल में इन तीनों चीज़ों को डालना है और पका लेना है और ठंडा होने के बाद इसे कांच की बोतल में छानकर रख लेना है। और इस तेल से आपको रोजाना घुटनों की, कमर की, पैरों के तलों की मालिश करके सोनी है। दोस्तों, यह गर्म तेल है, ये दर्द को खींचने वाला तेल है। आप इस तेल से पूरी बॉडी की मसाज भी कर सकते हो। तो इस तरह से दोस्तों आप घुटनों के दर्द, जोड़ों के दर्द, कमर दर्द, गठिया, Arthritis का इलाज कर सकते हो। तो आज इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो जानकारी कैसे लगी आप हमें कमेंट्स कर बताना और ज़रूर जाते जाते वीडियो को लाइक करते हुए जाना। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।